हलो एबरिवरन वेलकम तो माई चैनल येलो लाइव आज जो है मैं काफी दिनों के बाद मिलने आई हूं आप लोगों से तो आज जो है मैं एक रेमेडी शेयर करूंगी आप लोगों के साथ जो की हमारे स्किन की टैनिंग को दूर करतेगा और जो हमारे फेस पर वाइट हैड जो की है मुलतानी मिट्टी और चावल का आठा उससे पहले पेस पैक को बनाने से पहले आज ही मेरे पास जो है मेरे एक सब्सक्राइबर का कोशिन आया था कि जो है मैंने ब्यूटी बैरी की लिप्स्टिक अप्लाई की थी शोट वीडियो में डाला था मैंने इसकी लिप् स्मच प्रूफ है विल्कुल भी नहीं निकलती है काफी अच्छी है तो अगर आप चाहें तो इसे ट्राइ कर सकते हैं तो चलिए अब जो है हम अपना फेस पैक रेडी करते हैं जो पर स्टैप है हमारा उसमें लेंगे हम मुलतानी मिट्टी सेकिंड जो है हम लेंगे चाव चावल का अटा ले रखा है आप जो है मैं इसे वन स्पून चावल का अटा लोंगी और इसके अंदर जो है मैं मुलतानी मिट्टी मिला लोंगी आप चाहें तो अपने घर पे जो हमारी होते हैं मुलतानी मिट्टी वो यूज कर सकते हैं या आप इसकी मुलतानी मिट्टी जो यह अर्बल की वैदिक की यह ले सकते हैं तो मेरे पास यह है इसको जो है पहले बिवोना नहीं पड़ता है उन्तावी मिट्टी जो है हमारी स्कीन पर जो एकसेस ओई होता है उसको भी निकाल देती है इसको भी जो है मैं लगबग वन स्पून ही लूँगी यह जो दोनों ही इंग्रीडियंट है यह जो है हमारी स्कीन को ग्लो प्रोवाइड करते हैं और हमारी स्कीन को इवन टोर मनाते हैं अब इसके अंदर जो है मैं गुलाब जल मिक्स कर लोगी और इसका फेस पैक बना लेगे अच्छे से गुलाब जल जो है हमारे स्किन के लिए काफी अच्छा होता है सिंप्ली गुलाब जल को हम एजे टोनर भी अपलाई कर सकते हैं तो गुलाब जल हमें इसमें इतना मिलाना है कि हमारा फेस पैक जो है काफी अच्छे से मिल जाए और एक स्मूध सा पेस्ट बनकर रेडी हो जाए तो देखिए फ्रेंड्स फेस पेक जो है काफ़ी अच्छे से बन गया है हमारा स्मूध सा पेस्ट बना लेंगे हम इसको और अब जो है मैं इसे फेस पर अप्लाई करूँगी तो face पर अप्लाई करने से पहले हम जो है अपने make-up को remove कर लेंगे हमारी face पर जो है कोई भी हम face pack अप्लाई करते हैं तो हमारे skin पर cream बगार नहीं होनी चाहिए नहीं तो जो है face pack उतना अच्छा glow नहीं provide करा आपाता है और जो effect आना चाहिए face पर वो नहीं आपाता है तो चलिए मैं अपने face को wash कर लेती हूँ और फिर मिलती हो आप लोगों से तो देखे friends मैंने जो है make-up को remove कर लिया है और आप जो है मैं इस pack को अपने face पर अप्लाई करूँगी काफी thick layer apply करूँगी अगार आप brush चाहिए तो brush अप्लाई कर सकते हैं नहीं तो आप finger की help से भी किसे जो है अपने face कर अप्लाई कर सकते हैं इससे जो है आपकी skin को काफी ठंड़क भी मिलेगी और जो घुमोरिया हो जाती है हमारे face पर कई बार गर्मियों में धूल मिट्टे के कारण चोटे-चोटे जो दाने निकलाते हैं face पर वो भी जो है चीक हो जाएंगे skin को जो है यह smooth बना देगा और even tone प्रोवाइड करूँगा है काफी अच्छे से इसे जो है हमें अपने face पर अप्लाई करना है नेट पर भी apply करेंगे इसे हम अच्छे से इसे अपने face पर अप्लाई कर लिया है काफी अच्छे से अब जो है मैं इसे 20 से 25 मिनिट तक ड्राई होने दूँगी और जिब्राई हो जाएगा तब मैं आप लोगों से मिलती हूं और इसको wash करके आप लोगों को दिखाती हूं किससे जो है हमारी स्किन पर इतना अच्छा ग्लो आता है तब तक जो है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो मिलती हूं आप लोगों को इसको ड्राई होने के बाद तो देखिए फ्रेंड्स फेस पेक जो है ड्राई हो चुका है और हमें प्लका फुलका गीला ही रखना चाहिए बिल्कुल इसको ड्राई नहीं करना है अगर जादा ड्राई करेंगे तो हमारी स्किन जो है बहुत ज्यादा टाइट होना शुरू हो जाती है तो जब हलका सा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइप करें, शेयर करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब and thank you for watching me